हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपके अपने यूट्यूब चैनल digital devbhoomi में स्वागत है। दोस्तों कैसे हो सभी लोग? आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो Uttarakhand प्राइमरी शिक्षक भर्ती 2021 के रिगार्डिंग है। जैसे कि आप जानते हैं कि प्राइमरी शिक्षक भर्ती 2021 की मांग को लेकर deled प्रशिक्षित बेरोजगारों ने शिक्षा निदेशालयों में पिछले कई दिनों से क्रमिक अनशन करा और अब शिक्षक भर्ती को लेकर हाईकोर्ट ने जो रोक लगाई थी वो हटा दी गई है और अब जो क्रमिक अनशन था deled प्रशिक्षकों के द्वारा वो हट गया है और अब धरना जारी है और उनका कहना है कि धरना तब तक जारी रहेगा जब तक उन्हें नियुक्ति पत्र ना दिया जाए। जी हाँ दोस्तों, पूरा मसला जानते हैं शिक्षा भर्ती को लेकर आखिर क्या है मसला। तो आइए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। इस पर आपको लेटेस्ट जानकारियाँ मिलती रहती हैं और पास में ही बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर ही प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो में लाइक कमेंट और शेयर जरूर करिएगा दोस्तों। तो आइए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि न्यूज़पेपर की हेडलाइन है, deled प्रशिक्षकों को 20 दिनों में देंगे नियुक्ति। ठीक है, यहाँ पे लिखा है कि 20 दिनों के अंतराल में ही नियुक्ति पत्र दिया जाएगा deled प्रशिक्षकों को। ये है पांडे, जो कि शिक्षा मंत्री है अरविंद पांडे। पूरा जानकारी इसमें हम जानते हैं। देखिए यहाँ पे शिक्षा मंत्री अरविंद पांडे ने कहा कि प्रदेश के डाइट यानी deled प्रशिक्षकों को 20 दिनों के भीतर स्कूलों में नियुक्ति मिलेगी। ठीक है, 20 दिनों के अंतराल में ये इन्होंने अवधि रखी है, 20 डेज के अंतराल में आपको नियुक्ति पत्र दिया जाएगा, ऐसा शिक्षा मंत्री अरविंद पांडे का कहना है। उन्होंने कहा कि शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया में देरी हुई है, लेकिन अब इस मसले पर हाईकोर्ट ने रोक मसले लेकिन अब इस मसले पर हाईकोर्ट से रोक हटने के बाद जल्द नियुक्ति पत्र या नियुक्ति प्रक्रिया को पूरा किया जाएगा। प्रदेश में डाइट से deled करने वाले 519 प्रशिक्षित बेरोजगार पिछले काफ़ी समय से आंदोलनरत हैं। जी हाँ दोस्तों, 519 प्रशिक्षित बेरोजगार हैं जो आंदोलन कर रहे थे। शिक्षा मंत्री अरविंद पांडे ने कहा कि शिक्षक भर्ती को लेकर हाईकोर्ट में स्टे होने की वजह से नियुक्ति प्रक्रिया में देरी हुई है, लेकिन अब शिक्षा भर्ती या शिक्षक भर्ती से रोक हट गई है। अधिकारियों का निर्देश दिया गया है, अधिकारियों को निर्देश दिया गया है कि जल्द भर्ती प्रक्रिया को पूरा किया जाएगा। ठीक है, और उधर बेरोजगारों का कहना है कि उन्हें प्रशिक्षित पूरा करने या प्रशिक्षण पूरा करते ही स्कूलों में नियुक्ति मिल जानी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, उनका या बेरोजगारों का कहना है कि जब तक प्रशिक्षण हो जाता है, प्रशिक्षण के बाद उन्हें तुरंत ही नियुक्ति पत्र मिलना चाहिए, ये इनका कहना है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है।
संगठन के प्रदेश सचिव हिमांशु जोशी ने कहा कि शिक्षा मंत्री ने बेरोजगारों को शीघ्र नियुक्ति का आश्वासन दिया है। तो देखिए यहाँ पे नियुक्त पत्र जारी करने का यहाँ पे आपको दिया गया है, डेज समय दिया गया है बीस दिन का। तो जल्द ही आपको नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा और शिक्षा भर्ती कराई जाएंगी। प्रशिक्षण के बाद या प्रशिक्षण आपको कराया जाएगा, उसके बाद आपको तुरंत ही बीस दिन के अंतराल में नियुक्ति पत्र दिए जाने की बात की गई है। अरुण पांडे का कहना है, जैसे कि यहाँ पर लिखा है, शिक्षा मंत्री अरुण पांडे ने कहा नियुक्त नियुक्त प्रक्रिया में हुई है देरी। उसके बाद यहाँ पर देखिए, प्रशिक्षित बेरोजगारों का कर्मी अनशन समाप्त और धरना जारी। तो धरना तब तक जारी रहेगा जब तक उन्हें नियुक्ति पत्र नहीं दिया जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों ये है शिक्षा भर्ती को लेकर latest news. तो दोस्तों इसी प्रकार की लेटेस्ट जानकारियाँ पाने के लिए आ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।